इस summer season में अगर आप अपने लिए एक best budget friendly cooling efficient air conditioner purchase करना चाहता है तो दोस्तो ऐसे में Indian brand का Hevels Lloyd air conditioner आपके लिए बहुत अच्छी choice बन जाता है और दोस्तो Hevels Lloyd में आपको inverter और non inverter दोनों ही air conditioner के options देखने को मिलता है और आज के इस वीडियो में मैं आपको Hevels Lloyd के 1.5 star inverter speed air conditioner और 1.5 star non inverter air conditioner के बारे में information दोनगा वो भी pros and cons के साथ में जिससे कि दोस्तों आपको काफी हद तक आसानी होगी अपने लिए एक best bank decision लेने में Hevels Lloyd के air conditioner के बारे में information देने से पहले दोस्तों अगर आप अपने लिए पहली बार कोई AC purchase करना चाहते हैं या फिर अपने पुराने AC को replace कर एक नया AC खरीदना चाहते हैं और जामना चाहते हैं कि दोस्तों आपके लिए कून से type का AC best रहेगा जिससे कि inverter AC या फिर एक non inverter AC एर conditioner में दोस्तों जो star rating stickers होते हैं उसके उपर जो star rating mention होती है जैसे कि 3 star, 4 star या फिर 5 star तो इसे में दोस्तों आपके लिए कून से star rating का AC best रहेगा जिससे कि आपकी बिजली का बिल भी काफी हद तक कमाए एर conditioner आपको room size के साब से कितने ton का पर्टिस करना चाहिए जैसे कि 1 ton, 1.5 ton या फिर 2 ton तो दोस्तों इस topic के उपर हमने आपके लिए एक detail में वीडियो बना हुआ है जोके complete AC buying guide वीडियो है एर conditioner खंदिने से पहले दोस्तों आपको ये वीडियो एक बार जरूर देखना चाहिए इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों मेरा दावा है कि आपकी सारे doubts में हो जाएंगे और आप अपने लिए एक best races जरूर पर्टिस करपाएंगे दोस्तों इस वीडियो के लिंग आपको description box में मिल जाएगी दोस्तों हैवल स्लाइड के air conditioners में आपको हल टाइप की capacities के options में जैसे कि 0.8 टन, 1 टन, 1.2 टन, 1.5 टन, 1.6 टन और 2 टन capacities इन में दोस्तों आपको heavy routine air conditioners के options भी मिल जाता है और दोस्तों अच्छी बात है कि आपको wifi enable air conditioners के options भी देखने को मलता है दोस्तों जितने भी category की और जितने भी capacity के models हेवल स्लोड में available है उन सभी की best buying link में आपको description box में available करा दूँगा अब अपने requirement के साब से उन models को बे check out कर सकते हैं जैसे कि दोस्तों शुरुबात में मैंने आपको बता आता है कि इस वीडियो में आपको हेवल स्लोड के 1.5 star inverter speed air conditioner और 1.5 star non inverter air conditioner के बारे में बताऊंगा दोस्तों इन दोनों की air conditioners में आपको कुछ common features और technologies देखने को मलती है जैसे कि दोस्तों रफिजेंट gaze की बात करें तो आपको इन दोनों ही ACS वे आरबातिस रफिजेंट gaze मुलेगी जो कि green grace है और cooling के production भी मिल जाता है दोस्तों अब हम सबसे पहले आपको हेवल स्लोड के 1.5 और 5 star inverter speed air conditioner की बारे में information देना शुरू करता है दोस्तों इस model में आपको 1500 watt की यहाँ पर 100% cooling के आपसिटी मिलती है और इस हिसाब से दोस्तों यह AC आपको 1.4 फाइटन का मिल जाता है दोस्तों यह एक 5 star rating का air conditioner model है तो इसमें आपको 5.06 की यहाँ पर ICR value देखने को मिलेगी और यह air conditioner दोस्तों 20 star rating परामेटर के साफ से सालना 780 unit consume करता है दोस्तों इस model में आपको 39 decibel का यहाँ पर noise level operation मिल जाता है वही दोस्तों compressor की बात करें तो इस model में आपको inverter rotary compressor मिलेगा जिसमें Hevels Lloyd ये claim करता है कि दोस्तों 52 degree ambient temperature में भी आपको इस compressor से बहुत अच्छी uniform cooling मिलेगी दोस्तों इस model में आपको 5 in 1 convertible cooling modes मिलेंगे जिसमें 100% capacity के लावा इसी को आप 40%, 60%, 80% capacity में use कर सकता है वही दोस्तों आपको 5 वाँ mode AI mode का feature मिलता है जो कि दोस्तों आपके room के temperature को sales करते हुए cooling को manage करता है और दोस्तों ये जो mode है वो minimum 30% capacity से लेकर maximum 110% capacity के बीच में work करता है यनि कि दोस्तों room का temperature जो भी होगा उसके साफ से दोस्तों auto adjust करेगा और आपके room में एक अच्छी uniform cooling बना रहेगा इस model में दोस्तों आपको low gas detection का feature भी मिल जाता है सपोज दोस्तों AC में gas later अगर कोई भी issue है तो AC के जो indoor unit है वहाँ पर E5 का error जो है ये AC show करेगा साथ ही दोस्तों filter clean indication का feature में मिल जाता है जो भी आपको indoor unit के अंदर filter मिलता है सपोज अगर वह गंदे हो गया है तो AC दोस्तों indoor unit के डिसले पर CL का error show करेगा वही एर filtration में दोस्तों आपको PM 2.5 filter और anti-viral filter मिल जाता है और दोस्तों ये जो filters हैं वो हवा से virus vector को proper तरीकी से clean करता है और air conditioner से आपको healthy और fresh air provide कराता है इस model में दोस्तों आपको smart 4-way air sink का feature मिलेगा यानि कि दोस्तों जो air conditioner का indoor unit है और जो blur है वहाँ से left and right and up and down चारो दिशाओं में air circulate होगी जिससे कि आपको जो room है वो fast cool होगा इस model में दोस्तों एक अच्छा feature आपको और मिल जाता है और वो है installation check का feature जब कभी भी दोस्तों AC अगर आपके हाँ install हो जाता है तो आप इसे swim जो है वो check कर सकते हैं कि आपका जो AC है वो proper installed हुआ है या फिर नहीं हुआ है दोस्तों आपको एक program run करना होता है air conditioner के remote control के थुरू और इसके उपर दोस्तों already हमने एक video बना हुआ है वो video आप देख सकते हैं जिससे कि दोस्तों आप समझ पाएंगे कैसे आपको process करनी है दोस्तों जब भी आप वो program run करेंगे तो AC जो है वो 15 अलाग अला test करता है और ये check करता है कि दोस्तों आपका जो AC है वो proper install हुआ है या फिर नहीं हुआ है अगर AC proper install हुआ है तो जीओ का symbol दोस्तों एर कंडिशनर के indoor unit पर visible होगा और अगर नहीं हुआ है तो NG का error जो है वो display पर show होगा बात करें warranty किते दोस्तों इस model पर आपको एक साल की over product पर warranty मिलेगी 5 साल की PCB और 10 साल की compressor पर दोस्तों जो भी product link में आपको इस model की provide करूँगा वो सकता है कि वहाँ पर आपको एक साल की over product पर warranty मेंशन हो या फिर 10 साल की compressor पर लेकिन दोस्तों actual inverter AC के उपर learn कितनी warranty ओफर करता है इसकी detail दोस्तों आप have a flood की website पर check out कर सकता है वहाँ पर clearly mention है कि inverter air conditioner पर आपको पास साल की PCB पर भी warranty offer होती है तो अगर आप इस air conditioner को अपने लिए purchase करना चाहता है तो पहले आपके लिए pros and cons जाना काफी ज़दा दरूरी है कमी के गरवे बात करूँ तो इस AC में दोस्तों compare to other air conditioner के जो भी model available है अलग अलग brand के उनमें आपको indoor के cooling calls को clean करने के लिए लग से feature मिलता है वो आपको इस model में नहीं मिलेगा वहीं दोस्तों एक और कमी है कि जब कभी आप air conditioner को पहली बार run करेंगे तो initial time पर दोस्तों AC थोड़ा सा noise ज़ादा करता है लेकिन दोस्तों देरे देरे जो भी आपने temperature अगर सेट किया है वो अगर AC मैच कर लेता है तो फिर noise level भी automatically settle हो जाता है दोस्तों जो कमी में आपको बताई है अगर आपके लिए वो कमी कमी नहीं है और आप अपने लिए एक best budget friendly air conditioner परचेक्स करना चाहता है तो AC में दोस्तों ये AC आपके लिए बहुत अच्छी choice बन जाता है सबसे पहले दोस्तों कम budget में आपको ये AC मिल जाएगा और इसके अंदर दोस्तों वो सारे required feature मिल जाएगे जो कि एक inverter air conditioner को complete बनाता है जैसे कि दोस्तों एक अच्छा air filtration आपको इस model के अंदर देखने को मिल रहा है साथ ही दोस्तों आपको 4W air swing भी इस model के अंदर देखने को मिल जाता है इसके लावा दोस्तों आपको एक installation check का feature मिलता है जो कि काफी काम का और उप्योगी feature है दोस्तों ये वज़य बन जाती है इस AC को अपने लिए purchase करने की और दोस्तों फिलाल आप इस AC को purchase कर सकता है मातर 40-4990 रुपए में जिसके best buying link मिलेगी आपको description box में inverter air conditioner के बाद दोस्तों बाद करेंगे Hevels Lloyd के 1.53 star non inverter air conditioner के बारे में इस model में दोस्तों आपको 5-10 watt की यहाँ पर cooling capacity मिलेगी और actual turn के इसाफ से ये AC आपको 1.42 turn का मिल जाता है इस AC में दोस्तों आपको 11.6 kg का indoor unit मिलेगा और outdoor unit 36.9 kg मिलेगा यानि कि काफी heavy outdoor unit इस model में आपको मिल जाता है वहीं ऐसे value दोस्तों इस AC में आपको 3.82 की मिलेगी और भी star rating parameter के साफ से ये AC सलाना 1012 unit consume करता है वहीं noise level इस AC के अंदर आपको 48 decibel का मिल जाता है Lloyd के इस non inverter air conditioner में दोस्तों आपको fixed speed rotary compressor मिलता है जिसमें दोस्तों Lloyd ये claim करता है कि 48 degree ambient temperature में भी आपको इस compressor से बहुत अच्छी uniform को लिंग मिलेगी इस model में दोस्तों आपको 4 way air swing का feature मिल जाता है साथ दोस्तों आपको self diagnosis का feature मिल जाता है और air filtration में दोस्तों आपको PM 2.5 filter और NT viral filter मिलता है और दोस्तों ये जो filter है वो बिल्कुल आपको healthy और fresh air air conditioner से provide कराता है warranty की बात करें तो एक साल की overall product पर आपको warranty मिलेगी और 5 साल की compressor पर और अगर आप इस AC को अपने लिए खरीदना चाहता है तो दोस्तों पहले आपके लिए pros and cause जाना काफी ज़्यादा ज़रूरी है कमी केकर मैं बात करूँ तो दोस्तों सीथी सी बात है आपको एक non inverter air conditioner जो मिल रहा है उसमें आपको fixed speed rotary compressor मिलेगा जो कि हमेशा 100% capacity में ही काम करेगा इस वज़े से दोस्तों इस AC में आपको noise थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मल जाता है लेकिन दोस्तों noise इतना ज़्यादा भी नहीं है कि इससे आपकी निंद इस्टब हो जाए इसे में दोस्तों काफी सारी वज़ा है इस AC को अपने लिए purchase करने की पहली वज़ा तो दोस्तों यह है कि budget friendly air conditioner आपको मिल रहा है दोस्तों फिलाल इसकी current price है 34,290 रुपए जिसकी best buying link मिलेगी आपको description box में दोस्तों हम ground level पर जाकर महनत करते हैं, research करते हैं, फिर हम आपके लिएक video प्रिपर करते हैं ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक best product को चूश करने में इसे में दोस्तों अगर आप कोई भी product online करेता चाहता हैं, तो हमारे दोरा दिगए discount affiliate link से ही purchase करें आपको वहाँ पर bank के credit card और debit card के उपर offers देखने को मिलेंगे और अगर आप हमारी affiliate link से अगर purchase करते हैं, तो दोस्तों आपकी product की price होए रहेगी लेकिन आप इंडारिकली हमारे चनल की काफी ज़्यादा financially help कर देंगे अगर आप हमें सब बूट करना चाहता है, तो हमारे दोरा दिगए affiliate link से ही purchase करें तो दोस्तों ये रहे complete information, हैवल स्लोयड के 1.5 फाइटन 5 स्टार inverter split air conditioner और 1.5 फाइटन 3 स्टार non inverter air conditioner के बारे में, जहां हमने इन दोनों ही air conditioner के features and technologies के बारे में आपको बताया है साथ ही pros and calls भी बताया है, जो कि दोस्तों आपको काफी हद तक मदद करेंगे अपने लिए एक past buying decision लेने में दोस्तों अगर आपको अमारा ये वीडियो पसंद आया हो, तो please इस वीडियो को अपना प्यार देना मत भूलेगा और ज़्यादर सदा इस वीडियो को अपने family friends member के साथ जरूर शेर कीजएगा और अगर आपकी कुछ सवाल है, तो please comment कीजिए, मैं आपकी सवाल अगर apply आपको ज़रू करूँगा दोस्तों आज के वीडियो में अतना ही, मिलता है बहुत चल्द एक new वीडियो में तब तक के लिए, जय हिंद, बंदे, मातरावन